अगर आप इस तरीके से सोया पुलाव बनाएँगे तो सब तारीफ़ करेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत जल्दी ये सोया पुलाव बनके तैयार हो जाता है। और ये आप देख सकते हो एक एक दाना खिला खिला बना है, जिसे बनाने में बहुत कम समय लगता है। जब भी आपको खाने के लिए क्या बनाए समझ में ना आए तो लंच या फिर डिनर में आप ये झटपट सोया पुलाव बना के तैयार कर सकते हो, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। हाय एवरीवन, मैं हूँ Deepali, welcome to my channel the pure veg kitchen. तो चलिए फिर सोया पुलाव बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल में हमें लेना है एक कप बासमती चावल। ये लॉन्ग ग्रेन राइस है, आप कोई भी राइस यूज़ कर सकते हो। और मैं यहाँ पर चार लोगों के हिसाब से बना रही हूँ, आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। चावल में पानी डाल के हम हाथों से हल्का सा रब कर देंगे ताकि इसके ऊपर जो भी डर्ट है वो निकल जाए और पानी को ड्रेन आउट कर देंगे। एक बार फिर से ये प्रोसेस दोहराएँगे और इसमें पानी ऐड करके हम चावल को सोख होने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन 20 मिनट के लिए। चलिए अब चलते हैं सोया पुलाव बनाने की प्रोसेस में। तो एक कुकर में हमें दो टेबलस्पून तेल को गर्म कर देना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो एक टीस्पून हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे और एक टीस्पून हम इसमें राई ऐड कर देंगे। जब जीरा और राई चटकने लग जाए तो आठ से दस सेकंड तक इसे भून लें। अब हम इसमें दो हरी मिर्च को बारीक कट करके ऐड कर देंगे और साथ में एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन मिला दे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। आधा कप हम इसमें कटी हुई शिमला मिर्च को ऐड कर देंगे, जिसे हमने ऐसे बड़े टुकड़ों में कट करके रखा था, और आधा कप हम इसमें कटी हुई प्याज को ऐड कर देंगे, जिसे हमने रफली चॉप किया है। और आधा कप हम इसमें पत्ता गोभी के लंबे स्लाइस ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमें एक से दो मिनट के लिए सौते कर लेना है, ताकि सब्जियों के अंदर जो भी कच्चापन है वो दूर हो जाए और प्याज भी ट्रांसलूसेंट हो जाए। दो मिनट में ही सब्जियाँ फ्राई हो जाती है। तो अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। एक टीस्पून धनिया पाउडर मिलाते और आधा टीस्पून जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर मिला दे। एक चौथाई चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर मिला देंगे। दो टीस्पून इसमें हम लाल मिर्ची पाउडर मिला देंगे। अब इन सारे मसालों को हमें आधे मिनट तक भून लेना है। अब हम इसमें एक कप सोया चंक्स ऐड कर देंगे। जितने आपने चावल लिए हैं उतने ही आपको सोया चंक्स लेने हैं। और अब हम इसमें एक सीक्रेट मसाला ऐड करेंगे। तो एक पैकेट हमें इसमें मैगी मसाला मिला देना है। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा और बहुत ही Testy Soya pulao बनके तैयार हो जाता है। तो आप इसे ज़रूर से ऐड करें। अब एक कप हम इसमें पानी मिला देंगे और एक टेबलस्पून नमक मिला देंगे।
जितना सोया पुलाव बनाने के लिए नमक चाहिए वो सारा नमक इसी स्टेज पे आपको मिला देना है। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और हाई फ्लेम पे हमें इसे दो मिनट तक पकाना है ताकि सोया चंक्स भी लगभग आधे पक जाए। और अब हम इसमें जो चावल हमने सोक करके रखे थे वो ऐड कर देना है और डेढ़ कप हम इसमें पानी मिला देंगे। तो एक कप चावल के हिसाब से हमें ढाई कप पानी इसमें ऐड कर देना है। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। ये आप देख सकते हो इस तरीके से पानी की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और हाई फ्लेम पे हमें तीन सीटी आने तक वेट करना है। तो जैसे ही तीन सीटी लग जाएगी तो गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और प्रेशर कुकर ठंडा होने तक वेट करेंगे। अब खोल के चेक कर लेते हैं और आप देख सकते हो सोया पुलाव बन के तैयार हो गया है और एक एक दाना खिला खिला बना है। बहुत ही टेस्टी और Healthy ये सोया पुलाव बन के तैयार हो जाता है और बहुत ही जल्दी ये सोया पुलाव बन जाता है, जिसे आप लंच या फिर डिनर में बना सकते हो। लंच और डिनर के लिए ये तो एक बेहतरीन ऑप्शन है। इसमें हमने मैगी मसाला ऐड किया है तो इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और गजब का टेस्टी ये सोया पुलाव बन के तैयार हो जाता है। और आप ये सोया पुलाव रायता के साथ सर्व कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से सर्विंग कर लेते हैं। एक प्लेट में हम सोया पुलाव निकाल देंगे और ऊपर से कटी हुई पत्ता गोभी गार्निश कर देंगे। तो आप भी इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और आपके एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए हर हर महादेव।